Students welcome to my channel mathematics studies. आज हम B A B S C fifth semester की बुक जो हमारी ग्रुप्स एंड रिंग है, उसके चैप्टर फ़र्स्ट की एक्सरसाइज 1.1 का lecture फाइव देखेंगे। देखो क्वेश्चन है हमारा एग्जाम्पल नंबर ट्वेल्व। देखो, ये जो क्वेश्चन है ना, वो एक थोड़ा सा अलग सा क्वेश्चन है। इसमें हमारा एक पहले जो हम कंपोजिशन इसका यूज़ करते थे, ये होता था हमारा इस तरीके से कंपोजिशन होती थी, जो कि हम यूज़ करते थे एफ ऑफ फोग निकालने में और गोफ बोलते थे हम इसको, मतलब एफ कंपोजिशन जी और जी कंपोजिशन एफ निकालने के लिए। इसको हम किस तरीके से सोल्व करते थे कि एफ ऑफ जी एक्स हो जाता था और ये क्या होता था जी ऑफ एफ एक्स, मतलब इस कंपोजिशन को हटा के ये हमारा ब्रैकेट आ जाता था और जिस भी चीज़ का फंक्शन है वो आ जाता था। ठीक है, तो उसका कंपोजिशन का थोड़ा यूज़ है वो हम देखेंगे। अब स्टार्टिंग करते हैं क्वेश्चन की। क्या बोल रखा है कि let S be a non empty set, मतलब उस एस के अंदर कुछ ना कुछ ज़रूर है, वो खाली नहीं है। And A S be the set of all one to one mapping. Mapping मतलब यहाँ फंक्शन है कि मतलब जो ए एस है ना मेरा एक वन टू वन फंक्शन, मतलब वन वन फंक्शन होता है ना, वन वन फंक्शन हमारा क्या होता था कि आ, हमारी हर एक जो हमारे यहाँ पे हर एक एलिमेंट होगी उसकी इमेज इसके अंदर एक इमेज होगी। ठीक है, वो हमारा होता था वन वन फंक्शन। ठीक है, और ऑन टू क्या होता था कि इधर वाले की ज़रूर से भी ज़रूर हमारी यहाँ पे प्री इमेज मिलेगी, तो वो होता था हमारा ऑन टू फंक्शन। अगर एक की ज़्यादा प्री इमेज बन जाती थी तो वो हमारा हो जाता था मैनी वन फंक्शन। ठीक है, अभी यहाँ पे बोल रखा वन वन, मतलब हर एक एलिमेंट की हमारी एक इमेज होगी वन वन मैकिंग, तो हमारा जो फंक्शन है वो इस टाइप का दे रखा वन वन टाइप का। ठीक है, from S to S the binary, मतलब ये भी एस है ये भी एस है, एस से एस तक जो हमारा फंक्शन है वो वन वन है। The binary operation define on A S is the composition of mapping, मतलब ये वो होता है ना फोग जो बीच में ये वो दे रखा है कि ये हमारी कंपोजिशन इस टाइप की दे रखी है, तो प्रूव करना है जो ए एस है ना वो एक ग्रुप है लेकिन एबिलियन ग्रुप नहीं है with respect to this composition. ठीक है, मतलब हमें प्रूव करना है कि जो हमारी चार प्रॉपर्टीज़ हैं वो सेटिस्फाई हो रही हैं और फिफ्थ प्रॉपर्टी सेटिस्फाई नहीं होगी। ठीक है, तो जो हमारी फर्स्ट प्रॉपर्टी है वो क्या होती है, क्लोजर प्रॉपर्टी, तो उससे हम स्टार्ट करते हैं क्लोजर प्रॉपर्टी से। ठीक है, अब हम क्या करेंगे क्लोजर प्रॉपर्टी के अंदर, हम ए एस हमारा दे रखा है, क्या दे रखा है, एक इसके अंदर से ही हमें सेट दे रखा है, इसी के अंदर से हमें लेनी है सारी वैल्यूज़। क्या है, हमने कोई भी एफ और जी ले लिए, कोई भी दो फंक्शन जो कि ए एस सेट के अंदर से हैं। ठीक है, मतलब एफ भी मेरा वन वन फंक्शन है, जी भी मेरा वन वन फंक्शन है, मतलब ये जो हमारे दैट इज़ करके लिख देना F and G are both One to one mapping ठीक है? अगर हमारे ये दोनों वन वन फ़ंक्शन है ना तो हमारी ये प्रॉपर्टी होती है कि जो एफ़ ऑफ़ जी होगा एंड गो होगा, वो भी क्या होंगे? आर आल्सो वन वन ठीक है? क्या है कि अगर एफ़ और जी मेरा वन वन है ना दोनों तो मेरा F O F O composition G और जी कंपोजिशन एफ़ भी मेरा वन वन होगा, ठीक है? इसका मतलब क्या हो गया कि जो एक क्लोजर की प्रॉपर्टी को क्या कर रहे हैं सेटिस्फाई करें, क्योंकि ये भी वन वन था और इनकी कंपोजिशन करी, वो भी वन वन आ गई जो कि ए एस के अंदर बिलोंग कर रही है, क्योंकि ए एस के अंदर सारे कौन से सेट हैं? जो वन वन है तो ये भी वन वन आ गए। अब इनकी कंपोजिशन भी वन वन आ गई, ये भी वन वन थे तो जो हमारी क्लोजर प्रॉपर्टी है, वो सेटिस्फाई हो गई, लिख देना hence closure property is satisfy next है हमारी एसोसिएटिव प्रॉपर्टी एसोसिएटिव प्रॉपर्टी ठीक है? इसके अंदर हम क्या लेते हैं? तीन एलिमेंट लेते हैं, जैसे मैंने एफ़ जी और एच ले लिया, जो कि ए एस से है हमारा ओके तो अगर मैं ये ले लूँ F of G of H इस तरीके से ले लूँ, अब मेरे को इसको मैं प्रूव करती हूँ और एक्स का फ़ंक्शन है, इस तरीके से हमारा हो गया, ठीक है? तो मैं क्या कर सकती हूँ इसको मैं, हम किस तरीके से लिख सकते हैं, जैसे हमारा एफ़ ऑफ़ जी होता है, उसको हम लिख सकते हैं F F of G X ठीक है? तो इसको भी हम कैसे लिख सकते हैं, ये ओ कंपोजिशन को हटा के इसके अंदर ब्रैकेट लगा दे और जी ऑफ़ एच के साथ एक्स लिख दें राइट तो हम इसको ऐसे लिख सकते हैं जी नोट एच एक्स इस तरीके से लिख सकते हैं। फिर हम वापस से इस कंपोजिशन को हटा के एच के साथ एक्स भी लिख सकते हैं इस तरीके से G H of X right यही तो मैंने बताया अभी कि इसको हटाओ कंपोजिशन को और ब्रैकेट लगा दो, ठीक है? तो हमारा ये हो गया। सिमिलरली हम ब्रैकेट को हटा के कंपोजिशन भी लगा सकते हैं, जैसे मैं इस ब्रैकेट को हटाऊँ और यहाँ पे ये लिख दूँ F not G of F composition G H of X ठीक है? अगर मैं वापस से फिर क्या करूँ, इस ब्रैकेट को हटाऊँ और यहाँ पे कंपोजिशन लगा दूँ एच और बाहर एक्स। अब देखो हमने ये लिया था, ये आ गया, इसका मतलब ये हमारी कौन सी प्रॉपर्टी हो गई, एसोसिएटिव प्रॉपर्टी हो गई, ठीक है? तो मतलब हम जिस अकॉर्डिंग हम चाहते हैं ना कि ये वैल्यू इसके इक्वल आ जाए, उस उसके अकॉर्डिंग हमें वो ब्रैकेट लगा देनी है और ये कंपोजिशन हटा देनी है, राइट? तो वो हमने बना दिया है, ठीक है? बिल्कुल ईजी था ये। हमारी जो एसोसिएटिव प्रॉपर्टी है वो भी क्या हो गई, satisfy, hence associative property satisfy, ये भी लिख देना, ठीक है? थर्ड प्रॉपर्टी हमारी क्या होती है, एग्जिस्टेंस ऑफ आइडेंटिटी।
इसके अंदर क्या होता है कि हमारा जो फंक्शन ले रखा हमने एफ, वो स्टार ई वापस क्या आ जाए, एफ ही आ जाए, ठीक है। अगर मैं यूँ लूँ F star E equal to F, ठीक है, यहाँ पे स्टार का मतलब हमारा क्या फंक्शन क्या है, कंपोजिशन, मतलब F composition E equal to F आ जाए। तो इसको मैं अगर ओपन करूँ तो क्या आएगा, E of X equal to हमारा क्या है, ये फंक्शन ऑफ एक्स है, इस तरीके से ये तो ये एफ एक्स का ही फंक्शन है, ठीक है। अगर हमारा ये वन वन फंक्शन होता है तो हमारी प्रॉपर्टी होती है कि जो ई एक्स है ना वो यहाँ से एक्स के इक्वल हो जाएगा। ये देखो एफ एफ के फंक्शन है तो जो ई एक्स है वो एक्स के इक्वल हो जाएगा क्योंकि ये वन वन फंक्शन है और ये गिवन भी है, ठीक है। तो जो मेरा आइडेंटिटी एलिमेंट है वो क्या हो गया, एक्स हो गया। तो जो मेरा लिख देना, जो मेरा आइडेंटिटी एलिमेंट है वो क्या हो गया, एक्स हो गया, ठीक है। एक्स हो गया तो अब हम क्या लिख सकते हैं कि मतलब एफ की कंपोजिशन एक्स के साथ अगर हम करेंगे तो वो हमारी क्या आ जाएगी, वही वापस आएगी। तो देखो करो इसकी कंपोजिशन, हम क्या करेंगे, F composition E of X करो तो क्या होगा, एफ ऑफ ई की एक्स और ई की एक्स हमारी क्या वैल्यू है, एक्स है, तो रख दो इसकी वैल्यू एफ ऑफ एक्स आ गया, इसकी कंपोजिशन की हमारा ये आ गया। तो जो मतलब हमने एफ की कंपोजिशन आइडेंटिटी एलिमेंट के साथ करी और हमारा ये ही आ गया, तो मतलब हमारा जो आइडेंटिटी एलिमेंट वो क्या कर गया, एग्जिस्ट कर गया। ये आपकी बुक में निकाल के नहीं दिखा रखा है, ये इस तरीके से आया है, ओके, डायरेक्ट लिख रखा है कि ई की X is equal to X, तो ऐसे कर लेना आप। देन नेक्स्ट है होती है हमारी property existence of inverse, right. तो फोर्थ प्रॉपर्टी हम करते हैं एग्जिस्टेंस ऑफ इनवर्स। इसमें क्या होता है कि एक फंक्शन हम लेके चलते हैं जो कि हमारा ए एस के अंदर है, ठीक है, उसके लिए हमारा कोई इनवर्स एग्जिस्ट करेगा, मान लो इनवर्स जी माना है मैंने, वो भी ए एस के अंदर ही होगा, ठीक है। और वो हमारा इनवर्स की प्रॉपर्टी क्या होती है कि एफ स्टार जी करें ना हम, तो वो किसके इक्वल आ जाए, आइडेंटिटी एलिमेंट के इक्वल आ जाए, ठीक है। तो यहाँ स्टार का मतलब है हमारी कंपोजिशन और इक्वल टू आइडेंटिटी एलिमेंट मेरा क्या था, एक्स था, अभी निकाला, ये क्या आ गया, F of G X equal to हमारा क्या आ गया, एक्स आ गया। जी एक्स हमारे किसके इक्वल आ गया, एफ इनवर्स एक्स के, मतलब जो मेरा इनवर्स एलिमेंट है ना वो क्या आ गया, एफ इनवर्स एक्स आ गया, और जो कि किसके अंदर ही बिलोंग करेगा, हमारा ए एस के अंदर ही बिलोंग करेगा, ठीक है। मतलब हम जब एफ की कंपोजिशन एफ इनवर्स के साथ करेंगे ना तो वो हमारा क्या आ जाएगा, identity element. Similar F inverse composition F भी हमारा क्या आ जाएगा, आइडेंटिटी एलिमेंट, दैट is हमारा क्या आ जाएगा, एक्स आ जाएगा, ठीक है। तो ये हो गया हमारा इनवर्स एग्जिस्ट कर गया जो कि क्या है, एफ इनवर्स एक्स, ठीक है। देन है हमारी फिफ्थ प्रॉपर्टी जो क्या होती है, कम्यूटेटिव।
इसके अकॉर्डिंग जो हमारा जनरली हमें पता है, जो हमारा एफ ऑफ जी कंपोजिशन निकालते हैं और जी ऑफ एफ कंपोजिशन निकालते हैं वो इक्वल नहीं होता है। ये हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं ट्वेल्थ क्लास के अंदर कि जनरली हमारे जो ये वैल्यूज़ होती हैं वो इक्वल नहीं होती हैं। तो जो हमारा ये ग्रुप है, लिख देना in general this is not equal. So जो हमारा ये सेट है वो ग्रुप तो है but not an abelian group, ठीक है। मतलब ये हमारा ग्रुप तो है लेकिन एबिलियन ग्रुप नहीं है, क्योंकि इसने चार ही प्रॉपर्टी को सेटिस्फाई किया, फिफ्थ प्रॉपर्टी को तो इसने सेटिस्फाई ही नहीं किया। ओके, अब है हमारा एक एडिशनल मॉडुलो एम। ये हमारा क्या होता है मैं इसको बताती हूँ आपको। देखो जो ये एडिशनल मॉडुलो एम है इसको हम इस तरीके से रिप्रेजेंट करते हैं, इस तरीके से रिटर्न करते हैं कि ए एम बी। देखो इस तरीके से जो ये हमारा ए और बी है वो क्या है हमारे इंटीजर्स, ठीक है, इक्वल टू are. जो ये आर है वो मेरा होता है रिमाइंडर, जिसकी वैल्यू ज़ीरो या ज़ीरो से बड़ी हो जाती है और लेस देन इक्वल टू होती है एम माइनस वन, ठीक है। ये क्या है हमारा मॉडुलो, एडिशनल मॉडुलो होता है। जो ये एम वैल्यू होती है वो हमारी फिक्स होती है, क्वेश्चन के अंदर गिवन मिलेगा ये वैल्यू है क्या, ये हमारी वैल्यू है इंटीजर्स होंगे कोई फॉर एग्जाम्पल, और ये हमारा होगा रिमाइंडर। इसका मतलब क्या है कि इन दोनों को ऐड करके डिवाइड में जो हम एम करेंगे उसका जो रिमाइंडर आएगा ना वो वैल्यू है, ठीक है। जैसे कि आपकी बुक में दे रखा है फिफ्टीन प्लस फाइव नाइन, इस तरीके से दे रखा है। इन दोनों को ऐड करो कितना होगा, फिफ्टीन और नाइन हमारा कितना होगा, देखो फोर सिक्स ज़ा ट्वेंटी फोर, यहाँ पे रिमाइंडर क्या बच गया वन, तो इसका आंसर वन आ गया। ये इस तरीके से हमें सॉल्व करने होते हैं। ओके, अभी मैं इसको आपको एक मेरा मल्टीप्लिकेशन मॉडलो भी होता है, आ, उसमें सिर्फ और सिर्फ यहाँ मल्टीप्लाई आ जाए तो वो वैसे मैं आपको नेक्स्ट लेक्चर में कराऊंगी। अब एडिशनल मॉडलो से रिलेटेड एक क्वेश्चन करवाती हूँ मैं आपको, ठीक है, तो वो हम देखते हैं। देखो क्वेश्चन क्या दे रखा है हमें कि ऐसा कोई भी एक सेट है इस तरीके से, और हमें क्या करना है इसको प्लस फाइव हमें ये मॉडलो दे रखा है, is the binary operation define by इस तरीके से, is the remainder obtained on dividing A plus B by five. ठीक है, हमें पता है कि इसका मतलब क्या है कि ए प्लस बी करना और डिवाइड में फाइव करना, जो उसका रिमाइंडर आया वो हमारा आंसर होता है। अभी मैंने बताया, वो इन्होंने बोल भी रखा है। प्रूव करो S is an abelian group with respect to इस मॉडलो के, ठीक है, मतलब हमें इसको एबिलियन ग्रुप प्रूव करना, मतलब इसकी पांचों की पांचों प्रॉपर्टी सेटिस्फाई करवानी है। मैंने आपको आई थिंक सेकंड या थर्ड लेक्चर के अंदर बताया था कि अगर सेट फाइनाइट दे रखा हो ना तो हम किसकी हेल्प लेते हैं, कंपोजिशन टेबल की हेल्प लेते हैं, ठीक है। उससे पहले एक बात और बता देती हूँ मैं कि जैसे हमें ये दे रखा है ए प्लस फाइव बी, ठीक है, इक्वल टू में हमारा यहाँ पे क्या आएगा रिमाइंडर, ठीक है, जो कि हमारी क्या है, लिस्ट नॉन नेगेटिव वैल्यू होगी ऑफ कोर्स। और कैसे आएगी वो, A A plus B by five करके जो हमारा रिमाइंडर आएगा ना, वो होगी हमारी ये वैल्यू, ठीक है। ऑफ कोर्स हमने अभी पढ़ा था कि आर की वैल्यू किससे ग्रेटर देन होगी, ज़ीरो से, और एम माइनस वन, यहाँ पे एम क्या मेरा फाइव, फाइव माइनस वन मतलब फोर, आर की वैल्यू ज़ीरो और फोर के बीच में हमारी रहेगी, ठीक है। ऐसा हमें सेट दे रखा है इस तरीके का, zero one two three four, ठीक है। मैंने आपको पहले भी कंपोजिशन टेबल बनानी सिखाई है, आज फिर अभी वो ही बनानी हमें। यहाँ पे हमारा क्या है, प्लस फाइव एलिमेंट देखो कितने, zero one two three four लिख दो यहाँ पे, zero one two three four, zero one two three four, ठीक है। ये एलिमेंट हमने लिख दिए। अब हमें क्या करना है, इस पर एडिशन मॉडल लगाया, zero plus zero divide five, ठीक है। मतलब फाइव को अगर हम ज़ीरो से डिवाइड करेंगे, ठीक है, तो हमारा रिमाइंडर क्या आएगा। अगर मतलब हम छोट, अगर फाइव से छोटे से हम डिवाइड कर रहे हैं ना, तो हमें वही वैल्यू लिख देनी है। मतलब अगर हम ज़ीरो से डिवाइड करें तो यहाँ पे क्या ही आ जाएगा, ज़ीरो ही आ जाएगा। ज़ीरो प्लस वन, फाइव को वन से डिवाइड करेंगे तो वन ही आएगा, ज़ीरो प्लस टू मतलब जब तक उससे छोटा हो वही वैल्यू आएगी, ठीक है। वन प्लस ज़ीरो यहाँ वन आ जाएगा, वन प्लस वन टू आ जाएगा, two plus one three, three plus one four, four one plus five आ गया। फाइव को फाइव से डिवाइड करेंगे तो वन जा, तो यहाँ हमारा रिमाइंडर क्या आ गया, ज़ीरो, तो यहाँ पे हमारी वैल्यू क्या आ जाएगी, ज़ीरो। अब ये टू आ गया, थ्री आ गया, टू प्लस टू फोर आ गया, थ्री और टू सिक्स आ गया। अब फाइव को सिक्स से डिवाइड कर दो, फाइव वन जा फाइव, तो यहाँ पे क्या रिमाइंडर बच गया, वन आ गया। फोर और टू, हाँ सॉरी, थ्री और टू तो हमारा फाइव हुआ ना, ओ थ्री और टू तो फाइव हुआ, फाइव को फाइव से डिवाइड करेंगे तो रिमाइंडर क्या आएगा अपना, ज़ीरो आएगा। फोर और टू सिक्स हुआ, सिक्स को जब हम फाइव को जब हम सिक्स से डिवाइड करें तो हमारा आ जाएगा वन, थ्री आ गया, फोर आ गया, थ्री और two five, five divide five remainder आया ज़ीरो, थ्री और थ्री सिक्स, अगर फाइव को सिक्स से डिवाइड करेंगे तो रिमाइंडर आएगा वन, फाइव को सिक्स से डिवाइड करेंगे तो रिमाइंडर आएगा वन, फोर और थ्री सेवन, फाइव को सेवन से डिवाइड करेंगे तो फाइव वन जा फाइव रिमाइंडर आएगा टू, फोर आ गया, फाइव को फाइव से डिवाइड करेंगे रिमाइंडर आएगा ज़ीरो, फोर और टू सिक्स, फाइव को सिक्स से डिवाइड करेंगे रिमाइंडर आएगा वन, फोर और थ्री सेवन, सेवन को अगर फाइव से डिवाइड करेंगे रिमाइंडर आएगा टू, फोर और फोर एट, फाइव को एट से डिवाइड करेंगे तो फाइव वन जा फाइव, सिक्स सेवन एट, तो रिमाइंडर आएगा थ्री, ठीक है। ये हमारी बन गई क्या, कंपोजिशन टेबल। अब हम क्या करेंगे, वही पांचों प्रॉपर्टी इसके अंदर देखेंगे। इसने बोल रखा है कि ये एक एबिलियन ग्रुप है, तो हम पांचों के पांचों प्रॉपर्टी देखेंगे इसके अंदर। फर्स्ट प्रॉपर्टी होती है हमारी क्लोजर प्रॉपर्टी। ये हम कंपोजिशन टेबल से ही देख लेते हैं। कैसे देखते हैं, हमें ये देखना है कि क्या ये सारे के सारे जो एलिमेंट इस कंपोजिशन टेबल के अंदर आ रहे हैं, क्या वो एस सेट के अंदर हैं। Zero one two three four से बाहर कोई इसके अंदर आ रहा है? नहीं आ रहा। इसका मतलब सारे के सारे जो एलिमेंट है वो इस सेट के अंदर बिलोंग कर रहे हैं, सेट के अंदर बिलोंग कर रहे हैं। मतलब हमारा ए प्लस फाइव ये जो मॉडलो है वो किसके अंदर ही आ गया, एस के अंदर ही आ गया। जब हमने ए और बी एस के अंदर से लिए हैं तो जो हमारी क्लोजर प्रॉपर्टी वो क्या हो गई, सेटिस्फाई हो गई। नेक्स्ट हमारी कौन सी प्रॉपर्टी होती है, सेकंड एसोसिएटेड प्रॉपर्टी, ठीक है। देखो एसोसिएटिव प्रॉपर्टी है तो हम क्या करेंगे, वही कि ए प्लस जो ए बी सी हमने कोई सेट के अंदर से लिए हैं, A plus five modulo B plus five modulo C, ठीक है, इस तरीके से मैंने ले लिए। जो ये इस ये एलिमेंट है ना, इसको हम ऐसे लिख सकते हैं A plus five modulo B plus C, इस तरीके से इसको लिख सकते हैं, ठीक है। देखो मैं एग्जांपल देके बताती हूँ। जैसे मेरा ये है टू प्लस फाइव और three plus five modulo four, ठीक है, इस तरीके से है मेरा, ठीक है। तो टू प्लस फाइव आ गया, फोर और थ्री हमारा कितना होता है सेवन, सेवन को अगर मैं फाइव से डिवाइड करूँ तो रिमाइंडर कितना आएगा हमारा, टू आएगा, ठीक है। अब टू प्लस टू अगर मैं करूँ फोर आएगा, तो यहाँ फोर को तो फाइव से डिवाइड कर नहीं सकते, छोटा है तो ये क्या आ गया, फोर आ गया, ठीक है। या फिर मैं अगर ये प्लस ना लगाऊँ, ये कर दूँ टू प्लस फाइव, फोर और three seven, seven plus two कितना हो जाएगा मेरा, अब नाइन, और नाइन को फाइव से डिवाइड करूँ फिर भी आंसर मेरा क्या आया फोर। मतलब यहाँ पे ये मॉडलो लगाऊँ या फिर मैं बिना मॉडलो को डायरेक्ट ऐड कर दूँ तो उसका मतलब सेम है, तो इसको मैं इस तरीके से लिख सकती हूँ। तो मैंने इस तरीके से इसको लिख दिया, ठीक है। अब इसका मतलब क्या है कि हम इन दोनों को ऐड करके इसको डिवाइड करेंगे फाइव से, तो हमारा लिस्ट नॉन नेगेटिव रिमाइंडर आएगा। तो लिख दो least non negative remainder when a plus five modulo b plus c is divided by, किससे डिवाइड हो रहा है, फाइव से, ठीक है। और इसको भी हम इस तरीके से लिख सकते हैं a plus B plus C, क्योंकि मैंने अभी बताया ना कि ये मॉडलो हटा दो, जब आप एसोसिएटिव प्रॉपर्टी इस तरीके से कर रहे हैं तो ये मॉडलो आप हटा देना, ठीक है। तो ये आ गया आपका, ओके। यहाँ से ये हमने वैल्यू लिख दी कि नॉन नेगेटिव रिमाइंडर, इसका क्या मतलब है कि इन दोनों को ऐड करके हम उसको डिवाइड कर रहे हैं फाइव से, तो हमारा एक रिमाइंडर आएगा, वो कि जो कि हमारा एक लिस्ट रिमाइंडर होगा, सबसे छोटी वैल्यू होगी। तो हमने लिख दिया कि नॉन नेगेटिव रिमाइंडर, सबसे least, least non negative remainder divide होगा इन, इन दोनों के सम से, राइट। मतलब A plus B plus C, ये लाइन में दोबारा लिखती हूँ, एक मिनट। देखो क्या था स्टार्टिंग में, मैंने क्या लिखा था कि A plus five modulo B plus five modulo C, और ये मैंने इसको इस तरीके से लिख दिया था ए प्लस फाइव मॉडलो, और ये मैंने रीज़न भी बता दिया था कि कैसे लिखा, ठीक है, एग्जाम्पल दे के बता दिया था, ठीक है। तो मेरा ये आ गया। अब इसका मतलब क्या है कि मैं इन दोनों को ऐड करके उसको डिवाइड कर दूं किसके साथ, फाइव के साथ, ठीक है, तो मेरा क्या आएगा, एक रिमाइंडर आएगा, मतलब एक लीस्ट नॉन नेगेटिव रिमाइंडर आएगा मेरा जब मैं इन दोनों को ऐड करके किससे डिवाइड कर दूं, डिवाइड बाय फाइव, ठीक है, इस तरीके से है। इसका मतलब ये है कि इन दोनों को ऐड करके मैं डिवाइड बाय फाइव कर दूं, ठीक है। ऑल्सो मेरा लिस्ट नेगेटिव रिमाइंडर आएगा, least non negative remainder when, इनको मैं आगे पीछे करके लिख सकती हूँ ना कि इस तरीके से A plus B plus C divided by five, इससे तो कुछ फ़र्क नहीं पड़ा, हमने आगे पीछे लिख दिया। इसका मतलब मेरा क्या हो गया कि A plus B plus five modulo C, ये हो गया। और इसको मैं कैसे लिख सकती हूँ, ये नॉर्मल मैंने बताया था A plus five modulo B plus five modulo C, ये वैल्यू और ये वैल्यू हमारी क्या हो गई, इक्वल नहीं हो गई, इक्वल हो गई तो जो मेरी एसोसिएटिव प्रॉपर्टी है वो क्या हो गई, सेटिस्फाई हो गई, ठीक है। नेक्स्ट हम क्या करते हैं, हमारा एग्जिस्टेंस ऑफ आइडेंटिटी। इसका क्या मतलब होता है कि हम मतलब इस तरीके से हमारा मोडलो ए में क्या लें कि वही आ जाए, और यहाँ स्टार का मतलब क्या है, A plus five modulo E equal to A, ठीक है। यहाँ पे इसका मतलब क्या है कि इन दोनों को ऐड करके इसको फाइव से डिवाइड कर दूँ तो मेरा वापस ए आ जाए, वो क्या है। तो हम वैसे हमारा पता है हमें एडिशन में जो हमारा आ, क्या होता है आइडेंटिटी एलिमेंट वो क्या होता है, ज़ीरो। अब यहाँ से हमें अच्छे से पता नहीं चल रहा क्योंकि हमें सोल्व नहीं कर, हो पाएगा ये इस तरीके से, ठीक है। तो हम क्या करेंगे अब देखो ध्यान से कंपोजिशन टेबल से कि मैं इसके अंदर आ, क्या मॉडलो करूं कि मेरा वही एलिमेंट आ जाए, इसके अंदर मैं क्या मॉडलो करूं कि मेरा वही आ जाए, इसके अंदर मैं ज़ीरो करूं क्योंकि ज़ीरो के साथ ज़ीरो करने पे ज़ीरो आया, वन के साथ ज़ीरो करने पे वन आया, टू के साथ ज़ीरो करने पे टू आया, थ्री के साथ ज़ीरो करने पे थ्री आया, फोर के साथ ज़ीरो करने पे फोर आया। मतलब जो मेरा इसमें आइडेंटिटी एलिमेंट है ना वो क्या है, ज़ीरो है। तो लिख देना from composition table identity element is zero. तो ए अगर आप A plus composition sorry A modulo five zero करोगे तो क्या आएगा आपका, वापस ए आएगा, ठीक है। तो ये हो गया जो आपका आइडेंटिटी एलिमेंट है वो हो गया एग्जिस्ट। नेक्स्ट होता है हमारा एग्जिस्टेंस ऑफ इनवर्स। उसमें क्या होता है, ये भी हमारा कंपोजिशन टेबल से होता है कि जहाँ पे हमारा वन आता होता है ना वही होती है हमारी इनवर्स। जैसे ज़ीरो के ऊपर वन कहाँ पे आ रहा, वन पे, तो ज़ीरो का इनवर्स हो गया वन, वन का इनवर्स हो गया ज़ीरो, टू का इनवर्स हो गया हमारा फोर, थ्री का इनवर्स हो गया हमारा थ्री एंड फोर का इनवर्स हो गया हमारा टू।
ओ सॉरी सॉरी मैंने आपको आइडेंटिटी एलिमेंट तो मेरा ज़ीरो था, मैंने वन के अकॉर्डिंग बता दिया। I am so sorry देखो क्या है आइडेंटिटी एलिमेंट हम देखते हैं ना कि आइडेंटिटी एलिमेंट कहाँ पे है। आइडेंटिटी एलिमेंट तो मेरा ज़ीरो है ना तो इसमें ज़ीरो का इन्वर्स ज़ीरो होगा, वन का इन्वर्स हमारा क्या होगा इसके अंदर? फोर, क्योंकि आइडेंटिटी इसको यहाँ पे मिला। देखो जैसे मैंने अभी गलती करी ना कि वन पे देख लेते हैं हम, नॉर्मली आइडेंटिटी हम वन को मान लेते हैं, लेकिन इस क्वेश्चन में आइडेंटिटी मेरी ज़ीरो है तो हम देखेंगे इन्वर्स ज़ीरो पे कहाँ आया, वो इसका इन्वर्स होगा। तो देखो ज़ीरो पे ज़ीरो आया तो इसका इन्वर्स ज़ीरो का इन्वर्स कौन हुआ मेरा? ज़ीरो। वन का इन्वर्स मेरा कौन हुआ? फोर। टू का इन्वर्स मेरा कौन हुआ जहाँ पे ज़ीरो आ रहा है? थ्री। ठीक है, और मेरा फिर हम देखेंगे थ्री का इन्वर्स मेरा कौन हुआ? टू। और मेरा फोर का इन्वर्स कौन हुआ? वन। तो ये इनके सारे इन्वर्स हो गए रिस्पेक्टिवली लिख देना, ठीक है। तो ये हमारे क्या हो गए, इन्वर्स एग्जिस्ट कर गए, ठीक है, इस तरीके से। तो इसके इन्वर्स ये होंगे हमारे। देन हमारा लिख देना फ्रॉम कंपोजिशन टेबल, जैसे आपकी बुक में लिख रखा है ना, ये मैंने आपको समझा दिया कि कैसे आया है, वर्डिंग आप देख लेना वहाँ से, ओके। तो ये हो गया आपका इन्वर्स एग्जिस्ट। अब है हमारी last and final commutative property. अब देखो एक बात बताओ मेरे को, हम क्या लेते हैं कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी में, दो एलिमेंट लेते हैं जो कि हमारा सेट के अंदर से हैं। अब मैं ए प्लस फाइव और बी प्लस फाइव ही, अब मैं ए और बी को ऐड करके फिर उसको फाइव से डिवाइड करूँ और बी और ए को ऐड करके फिर उसको फाइव से डिवाइड करूँ, ऑफ कोर्स वो दोनों इक्वल ही होंगे ना, क्योंकि एडिशन ही तो करना है। ए प्लस बी करूँ या बी प्लस ए करूँ, बात तो सेम ही है। तो कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी मेरी क्या हो गई, सेटिस्फाई हो गई। तो सो कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी सेटिस्फाई, तो जो मेरी पांचों प्रॉपर्टी वो क्या हो गई, सेटिस्फाई हो गई है। पांचों प्रॉपर्टी सेटिस्फाई हो गई है तो जो मेरा ग्रुप है वो क्या हो गया, एबिलियन ग्रुप। नॉर्मली जो आपकी ये मॉडलो वाली क्वेश्चन वो कम आते हैं पेपर में, बज-, वो जो पहले वाले हैं वो ज़्यादा आते हैं, ओके। अभी आपका मल्टीप्लिकेशन मॉडलो रह गया, सिर्फ दो एग्जांपल्स रह गए हैं मल्टीप्लिकेशन मॉडलो के साथ, वो हम करेंगे नेक्स्ट लेक्चर के अंदर, फिर आपकी एक्सरसाइज हो जाएगी finish. Okay, thank you guys for watching my video, please like share subscribe to my channel, thank you so much.